मैं अपने बाल कटवा सकता था। I could get my hair cut. Guys, आज हम प्रैक्टिस करेंगे इंग्लिश में कि ये काम कराया जा सकता था या मैं ये काम करवा सकता था, तुम ये काम करवा सकते थे। तो जब भी हम किसी से काम करवाते हैं तो उसके लिए हम यूज करते हैं गेट, ये काम इसके साथ थर्ड फॉर्म वर्ब की। गेट दिस काम डन, गेट दिस काम डन, के ये काम करवाया, जब हम काम करवाते हैं तो। लेकिन एक्सप्रेशन क्या है हमारा, ये काम करा सकता था, पास्ट की बात है, पास्ट में एबिलिटी, ये काम करवा सकता था या ये काम कराया जा सकता था, एक ही बात है। जैसे मैं बाल कटवा सकता था, I could get my hair cut, cut third form है। दूसरा, मैं अपना लैपटॉप रिपेयर करवा सकता था, I could get my laptop repaired. Formula हमारा क्या है, हमारा फॉर्मूला है ये, ठीक है, स्क्रीन पर भी आपको दिख रहा होगा। अब हमें ये प्रैक्टिस करनी है लिसन एंड स्पीकिंग की। ये आपके सामने जो मोबाइल है इसमें मेरे वीडियो है, इसका डिस्क्रिप्शन में और कमेंट में दोनों में लिंक दिया है, आप भी खुद भी प्रैक्टिस कर सकते हो घर बैठे। पहले मैं आपको प्रैक्टिस करके दिखाता हूं कि कैसे करना है। प्रैक्टिस आपकी जब सफल होगी जब आप लोग फ्लो के साथ बोल पाए, स्मूथली बोल पाए, वरना आपकी प्रैक्टिस सफल नहीं हुई है, मतलब you need more practice. ठीक है, समझ में आ गया? चलिए अब मैं वीडियो शुरू करता हूं और मैं इसमें प्ले करूंगा, इसमें सुनूंगा और मैं इंग्लिश बोलूंगा, और फ्लो में बोलना जरूरी है। हर तरह के सेंटेंस हमें बोलने हैं, ठीक है, ये भी जरूरी होता है, क्वेश्चन भी करना, निगेटिव भी बोलना, नॉर्मल मतलब एफर्मेटिव सेंटेंसेस भी बोलना, सब जरूरी है। तो प्रैक्टिस करते हैं अच्छे से, ठीक है। उसके बाद आप देखना आपकी इंग्लिश कैसे इंप्रूव होती है। फिर बता रहा हूं, लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी है और कमेंट सेक्शन में भी। Let's get started.
मैं अपनी कार धुलवा सकता था।
I could get my car washed.
तुम मेरी बाइक रिपेयर करवा सकते थे।
You could get my bike repaired.
हम अपनी कार चलवा सकते थे।
We could get our car driven.
मैं अपने कपड़े सिलवा सकता था।
I could get my clothes stitched.
वो पेड़ कटवा सकते थे।
They could get the trees cut.
मैं अपने कपड़े धुलवा सकता था।
I could get my clothes washed.
हम अपना रूम साफ करवा सकते थे।
We could get our room cleaned.
Mummy रोटियां सिखवा सकती थीं।
Mummy could get the chapatis baked.
वो अपना होमवर्क करवा सकते थे।
They could get their homework done.
Madam रोज कुछ लिखवा सकती थीं।
Madam could get written something every day.
हम ये लेटर दिल्ली भिजवा सकते थे।
We could get this letter sent to Delhi.
तुम पौधों को पानी दिलवा सकते थे।
You could get the plants watered.
मैं बाल्टी में पानी भरवा सकता था।
I could get the water filled in the, in the bucket.
तुम अपने बाल कटवा सकते थे।
You could get your hair cut.
मैं वीडियो बनवा सकता था।
I could get my video made.
किसान खेत जुतवा सकते थे।
The farmers could get their field plugged.
हम गाना गवा सकते थे।
We could get the song sung.
मैं अपनी कार नहीं धुलवा सका।
I could not get my car washed.
तुम मेरी बाइक रिपेयर नहीं करवा सके।
You could not get my bike repaired.
हम अपनी कार नहीं चलवा सके।
We could not get our car driven.
मैं अपने कपड़े नहीं धुलवा पाया।
I could not get my clothes washed, I think.
वो पेड़ नहीं कटवा सके।
We, they could not get the trees cut.
मैं अपने कपड़े नहीं सिलवा पाया।
I could not get my clothes stitched.
हम अपना रूम साफ नहीं करवा सके।
We could not get our room cleaned.
Mummy रोटियां नहीं सिखवा सकीं।
Mummy could not get the chapatis baked.
वो अपना होमवर्क नहीं करवा पाए।
They could not get their homework done.
Madam कुछ नहीं लिखवा पाई।
Madam could not get written anything.
हम ये लेटर दिल्ली नहीं भिजवा पाए।
We could not get this letter sent to Delhi.
तुम पौधों को पानी नहीं दिलवा पाए।
You could not get the plants watered.
मैं बाल्टी में पानी नहीं भरवा सका।
I could not get the water filled in the bucket.
तुम अपने बाल नहीं कटवा सके।
You could not get your hair cut.
मैं वीडियो नहीं बनवा सका।
I could not get the video made.
किसान अपना खेत नहीं जुतवा पाए।
The farmers could not get their field plucked.
हम गाना नहीं गवा पाए।
We could not get the song sung.
क्या मैं अपनी कार धुलवा सकता था?
Could I get my car washed?
क्या तुम मेरी बाइक रिपेयर करवा सकते थे?
Could you get my bike repaired?
क्या हम अपनी कार चलवा सकते थे?
Could we get our car driven?
क्या मैं अपने कपड़े धुलवा सकता था?
Could I get my clothes washed?
क्या वो पेड़ कटवा सकते थे?
Could they get the trees cut?
क्या मैं अपने कपड़े सिलवा सकता था?
Could I get my clothes stitched?
क्या हम अपना रूम साफ़ करवा सकते थे?
Could we get our room cleaned?
क्या मम्मी रोटियाँ सिकवा सकती थीं?
Could mummy get the chapatis baked?
क्या वो अपना होमवर्क करवा सकते थे?
Could they get their homework done?
क्या मैडम कुछ लिखवा सकती थीं?
Could the ma'am get written something?
क्या हम ये लेटर दिल्ली भिजवा सकते थे?
Could we get this letter sent to Delhi?
क्या तुम पौधों को पानी दिलवा सकते थे?
Could you get the plants watered?
क्या मैं बाल्टी में पानी भरवा सकता था?
Could I get the water filled in the bucket?
क्या तुम रोज बाल कटवा सकते थे?
Could you get haircut every day?
क्या मैं वीडियो बनवा सकता था?
Could I get the video made?
क्या किसान खेत जुतवा सकते थे?
Could the farmers get the field plugged?
क्या हम गाना गवा सकते थे?
Could we get the song sung? So guys, ये प्रैक्टिस तो पूरी हो गई है। इसकी वीडियो डिस्क्रिप्शन में दी गई है, you can check और वहां से डाउनलोड करके या आप प्ले करके वहां से प्रैक्टिस कर सकते हो। बट जिस फ्लो में मैंने बोलने की कोशिश की है वो फ्लो आपको मिनिमम चाहिए ही चाहिए इंग्लिश बोलने के लिए। I can speak English but not like native speakers, but हाँ मैं इतनी इंग्लिश बोलता हूँ कि हाँ मुझे मजा आता है, लोग अच्छे से समझते हैं और इंटरव्यू में कभी कोई प्रॉब्लम नहीं आई है, जॉब वगैरह में कहीं कोई दिक्कत नहीं हुई मुझे आज तक, ठीक है। मोटिवेशनल स्पीकर वाला थोड़ा मेरा वीक है पॉइंट, लेकिन हाँ इतना तो बोलता हूँ, अच्छी इंग्लिश बोलता हूँ एंड I can teach, इतना भी जानता हूँ, ठीक है। सो ये प्रैक्टिस आप कीजिए। इस गेट की सीरीज के सारे लिंक्स डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं, सारी गेट प्लस थर्ड फॉर्म की सारी प्रैक्टिस कीजिए, सब एक एक चीज का मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए तभी इंग्लिश बोल पाएंगे। ये नहीं एक दो सेंटेंस बोलने से ना, और बोलने से होगा आप काम। ऐसे भाई सुनो और बोलो बस, ट्रांसलेशन है, I know that, but practice के लिए जरूरी है, इतना करना पड़ेगा आपको, ठीक है। और अपने आप को ज्यादा लगता है कि हाँ भाई मेरे को तो बहुत आती है, ये तो स्लो चल रही है वीडियो, तो वीडियो को आप जानते हैं ना कि यूट्यूब की सेटिंग्स पे जाके फास्ट कर सकते हैं, ठीक है, फास्ट कीजिए तब सुन लीजिए, ठीक है। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, see you in the next video. जय हिंद, जय भारत। प्रैक्टिस करते रहिएगा।